हलो एविवन नमस्कार नीट और जेटबली वालों के लिए ओप्टिक्स का प्लेस्टू की फिजिक्स से एक बहुत इंपोर्टन क्युस्टन भी जो आपके नीट और जाई अग्याम में पूछा जा सकता है और इससे आप लोगों का लेंस्मेकर फॉर्मूले का कंसेप्ट बहुत अच्छा हो जाएगा आईए स्टार करते क्विशन देखिए क्या है अमारे पास यह होगया लेंस्ट भजैसे बना ले या कंके बना ले अगर के लिए डिया जाता है अब इस lens को मैंने क्या क्या दुबो दिया लो भई किसमें दुबो दिया in a liquid of refractive index 1.25 एक ऐसे liquid में जिसका refractive index ये लो भी liquid डाल दिया मैंने और इस liquid का refractive index कितना है बताइए 1.25 ओके then the focal length बताइए कितनी हो जाएगी ये बताना है आप लोगों को अब भी lens है और lens के case में ये जो बाहर वाला surrounding है ये इसकी focal length को decide करता है और इस focal length को निकालने के लिए हमारे पास एक बहुत important formula है जिसे हम कहते हैं lens maker formula जो कहता है 1 by f focal length किसी combination के लिए ले चाहिए especially अभी lens को बना है अपा तो 1 by focal length बराबर होगी किसके भी mu of lens refractive index of lens by में mu of surrounding refractive index of surrounding ठीक अभी bracket start करते हैं minus में 1 ये लो ठीक है into में इसके multiply में क्या भी देखो 1 by r1 minus 1 by r2 अब ये क्या है हमें पता है जो lens हम इस्तिमाल करते हैं वो generally या तो आपका convex होता है या कंकेव होता है अब mirror में plane mirror plane होता है हम lens के अलग-अलग combination बना सकते हैं बहुत जनरली यह इस्तिमाल करते हैं तो इनके ये जो radius of curvature होती है ये वाली और हम कह सकते हैं ये वाली दो करो बन इसाब से इसको R1 मान लो या इसको R2 मान लो एक next वीडिएो में एक नुमेरीकल आएगा उसमें अटेम्ट करेंगहम यह बात कि R1 और R2 का क्या effect रहता है यहाँ पे यहां आप किसी को भी R1 मान लो किसी को भी R2 कि या R1 कम मानने है वो depends कर देयो में बोर अच्छा निमेरि आपका लेंज मेकर फॉर्मूला अगर आपको यह आता है तो किसी लेंज के स्राउंडिंग में कोई मेडियम डाला जाए आप पसानी से उस लेंज की फोकल लेंज निकाल पाएंगे अब आओ इसने क्या बोला बताओ भी म्यू ओफ लेंज दे रखा है कितना 1.5 ठीक है रख दो इसमें रखी देखते हैं वन बाई अफ निकाल लेते हैं कितना है 1.5 म्यू ओफ राम नहीं कितना है ओफ संस के बेस पर हम इसके उच्छन को पहचानते हैं पहले आप कि उच्छन की स्टेटमेंट पढ़िए फिर ओफ संस देखिये कैसे दे रखें आपने यही राज है जो अब आएगा आगे इस सिक्रेट को पहचानिया भी यह कह रहा है इंक्रीजिज टूए फैक्टर मतलब क्या है देखो क्या बोला है कि अगर आप एक लैंज को इतने रिफ्रेक्टिव नेक्स के मिडियम में दुबो देते हैं तब फोकल लैंज कितनी है तो इससे पहले वाली भी कोई कहानी होगी यहां दीजिए बई जनरली हम लैंज की फोकल लैंज जो निकालते हैं वो जब बहार का मिडियम हम एयर लेके चलते हैं और एयर का रिफ्रेक्टिव नेक्स कितना होता है वन यानि पहले उसने आपको एक फोकल लैंज निकालने के लिए बोला है स्टेटमेंट में या दिया है मान सकते आप कि आपको यह वाला राज यह वाला सिक्रेट इसक्यूस् अब आपने इसको 1.25 वाले मिडियम में रख दिया यानि पहले आपने ऐसे मिडियम में रख रखा था जिसका रिफ्रेक्टिव नेक्स कितना है वन जब भी कोई और मिडियम नहीं दे रखा आप एयर मान के चलेंगे एयर का रिफ्रेक्टिव नेक्स कितना होता है वन ठीक तो 1 by r1 minus 1 by r2 को x मान लो अभी x क्यों मानना पहले सुनो क्या इनों ने आपको r1 r2 किस्टन में दे रखी है कहीं नहीं दे रखी तो आप 1 by r1 minus 1 by r2 का एक लोचा है किस्टन में जो कहीं न कहीं कैंसल होगा आपको confuse करने के लिए उन्हें तो पताईए ना एक्जामिनर को पता है यह 1 by r1 minus 1 by r2 फोर्मूली में आता है थोड़ी शाने हो जाओ ऐसे भी 1 by r1 minus 1 by r2 की वैलो मान लो x समझ बारे हो ठीक है 1 by r अब देखो इस सोल करने आत्रीका देखी क्या मैं इसको 1 by 0 ले सकता हूं बिलकुल अब देखो यह दसमनों दो अंग के बाद है यह वाला यह वाला कट गया एक्सोपचास बच्ची हो गया अब पच्चीस का पड़ा मुझे आता भी पच्चीस पंज है एक्सोपच्चीस चीके डेड़ तो भूलो है कि नहीं अब क्या बाद 6 by 5 minus 1 लोगे तो क्या होएगा 5 6 1 जा 5 6 माइनस किता हो गया 5 लोगे 6 माइनस 5 किता हो गया 1 बोलो है कि नहीं ठीक है इंटू में क्या हो गया वह आपका एक्स बताइए आपकी यहां से मैं क्या दू फोकल एक्स कितनी आ गई बोलो एक्स या एक्स की वैलू निकाल लो जो 1 by 1 minus 1 by 2 इसी कि वैलो निकालो किता आ जाई गी बताओ 5y में f बोलो है कि नहीं इस इक्वल टू क्या गया भई फोर्मूले को वापस क्या वर्न फोकल लेंड का बई जब एयर हो यह लो साउंडिंग में मियो फ्लेंज कितना रखा है 1.5 फीक है बाइस राउंडिंग का कितना हो गया 1 रख दिया मैंने माइनस में कितना भई 1 रखो इन टू में क्या 1 by 1 1-1 by 2 की वैली मैंने एक्समान न सब्सक्तु यहां कि क्या था 1.5 माइनस 1.5 बचा देख लो बही किसी कुन्फूजन नेगे 1.5 माइनस 1 भाग में वन तो ठीक ही बात होगी ठीक है कि स्रांडिंग का वन था ओकी इतना बचा पॉइंट फाइव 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 रख दो यहां से ठाक किती है 5 बाइमेर जब रिफ्रेक्टिव इंडेक्स स्राउंडिंग अर्किता था 1.25 क्यूस्टन की मोडिफिकेशन बताऊंगा अपनी कोपी निकाल की इसकी प्रेक्टिस को जल्दी से क्या और कैसे क्यूस्टन आप से पूछ जा सकते हैं जल्दी देखो क्या कानी है तो इस फ की वालू चा इस एफ इन एर कितना आया कि जो नई फोकल लेंट है जब मैंने इस लेंज को चाहे आप इसको कनकेव मालो या कनवैक्स मालो आपकी मर्जी क्योंकि आरवन और आर्टू का चक्तर ही बताता है इन लेंजों के बारे में वह वाला सिस्टेम यहां इस क्यूस्टन के हिसाब स इस चला गया तो क्या फाइनल जल्टाया जो यह लेंज है जब इसको मैंने एर से एक ऐसे मीडियम में डूबो दिया जिसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स कितना था 1.25 तो क्या इसकी फोकल लेंथ जो नहीं आई है वो एर में जो फोकल लेंथ ही क्या उसके 2.5 टाइम ज्य का सिस्टम में होता है तो फाइली फोकल लेंथ 2 का मतलब इतनी हो गई इंक्रीज क्या बढ़कर हुई है क्या बिल्कुल जैसे ही आप इस मीडियम नया मीडियम डालेंगे तो फोकल लेंथ क्या होएगी इंक्रीज होएगी फलस का साइन आ रखा है जिसका मतलब समझ सकते मालो भाइचांस माइनस का आजाता तो आप कह जेते डिक्रीज कब हो सकती है डिक्रीज जब ये 1.5 लेना यहाप नशन आप सोराउं़ंग का मिडियों नेगी तिज़ेन की सब्सक्राइद सब्सक्राइब कित्री आएगी वो आप कमेंट करेंगे आप समझे यानि 2.5 टाइम्ज हो गई या फियर की बढ़कर फाइनली 2.5 टाइम्ज हो गई एर के इंक्रीज टू ए फेक्टर ओफ टू कितना भी 2.5 ये वाला तो अपसं तुम्हारा ये रेगा भई ज्यानक न ठीक है तो नई फोकल थे इन्होंने इस क्युसिन में पता है क्या बोला है एक lens था उसको surrounding में ऐसे air थे ऐसे पकड़ लिया उसकी focal ends calculate कर ली वो आपको conceptually पहले से ही समझनी होगी understood है यह बाद समझ पारे हो तो आप असनी सह से किसम निकाल पाइए अब ध्यान दीजिए स्राउंडिंग में रखोगे तो तो फोकल लेंग तो बड़ेगी पावर घटेगी नोट कर लो यह बाद वहीं पे अगर मियू ओफ लेंज लेस हो जाए मियू स्राउंडिंग से तब क्या होगा तब आपकी जो फोकल लेंड है वो नेगिटिव आती पहली बात तो यह ध्यान अब अब पावर के उपर नुमेरीकलं वेल्यू डिपेंड कर जळादा बैठ रहेगां यह बोलना कि निम्यकालना कितने टाइं सुच्छा small common rule यहां पर नहीं बना सकते कि कितने जो time होगी यह increase होगी या decrease होगी वो question पर depend होगा यहां पर पुछ लेते हैं पता है क्या कि क्या convex lens हमेशा convergence का कारिया करता है क्या converge करता है ना diverge भी कर सकता है कब खेल होता है ऐसा जब surrounding का reflective index क्या हो जाएगा ज़्यादा लेंस के effective index तब आपका convex lens भी जो converging का काम करता है diverging का काम करने लगते हैं और वही पर अगर यह कंकेव होता कंकेव diverging का काम करता है कंकेव के case में अगर surrounding के medium का effective index ज़्यादा हो जाए तो यह क्या करेगा converge करना समझ पा रहे हैं एक और बात यहां पर समझ लेना convex lens की focal length होती है positive जो यह सो करती है कि converge करेगा अब आपको किसी ने convex lens दे दिया और वह बोलते कि यह diverge कर रहा है तो समझ लेना उसकी focal length negative लेनी आपको समझ पाए ऐसी बोल दिया कि आपके पास concave lens है concave lens की focal length क्या आती है भी negative होती है जनरली negative होती है अब वो कह दे lens, convex lens, converging भी हो सकते हैं और diverging भी हो सकते हैं बट ध्यान रखना mirror के case में concave mirror converging ही करेगा चाहिस rounding में कुछ भी रख देना आप और ऐसे ही convex mirror diverging का का काम करेगा चाहिस rounding में कुछ भी आपको आपको यह question जो neat OJ exam specially यह aims दो जाच्छे में पुछा जा चुका है आप लोगों को समझ में आया है इसका basic concept आप लोग समझ पाए है और और ऐसे questions की study के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ABC physics world को सब्सक्राइब कीजिए जिसको chemistry के बारे में जनकर लेनी है वो ABC physics world को सब्सक्राइब कर सकता है वह साइस और वीडियो आप लोगों के लिए बना दी गई है chemistry और physics के लिए तो गाइस अच्छे से पढ़ि किल लेस्ट